जये शेंदेव अच्छा नहीं चल रहा है तो ये उपाय सरूर कीचेगा इसके साथ-साथ मैं आपको आजकल लखी नंबर भी दूँगा और भी बहुत सारी जानकारी दूँगा जो आज के दिन को बहतर बना सकती है तो उनको ध्यान से नोट जरूर कीचेगा जाएत रहा है चलिए, सबसे पहले बात करेंगे आजके राशी फलकी तो दीखीए मानसिक रूप से अपने आपको अस्थिर मैसूस कर रहे हैं सभी तुला राशी के जातक emotionally आप ऐसा मैसूस कर रहे हैं कि आप swing कर रहे हैं अभी बहुत खुश हैं एकदम से बहुत निराश हैं एकदम से गुस्ता आ रहा है इस लिहास से दिन थोड़ा खतरनाक दिखाई दे रहा है क्योंकि ये emotional instability आपके बरताव को आपके व्यभार को प्रभावित कर सकती है और सीधे सीधे ये reflect करेगी आपके रिष्टों पर उहां पर भी तकरार की इस्तितियों को उत्पन कर सकती है खर्चों के लिहास से तुला राशी के जातकों का आज का दिन अच्छा नज़र नहीं आ रहा है बहुत अदिक खर्चा होने वाला है महीने का हंत का समय चल रहा है पहले ही हाथ बहुत टाइट हो रखा था पर अज ना चाते हुए भी खर्चा करना पड़ सकता है जिस भी चीज से एक तरफा लगाव तुला राशी के जातक आज करेंगे वो निश्चित रूप से आपको केवल और केवल निराशा देने वाली है क्योंकि आपके मन मताबिक वो काम नहीं होंगे आपके मन मताबिक जिनके प्रती भी आपका लगाव है उनका जो व्यवहार है वो आपको कश्ट पहुचाने वाला ही आज के दिन में साबित होगा तो एक तरफा लगा आप एक तरफा प्यार से आज सभी तुला राशी के जातकों को बचना जरूर चाहिए जो भी लोग creative कार्लियों में हैं उनके लिए बड़ा अच्छा दिन है क्योंकि देखिए emotional instability के बवजूत की बहुत रचनात्मक व्यवा ख्याल आपके अंदर आ सकते हैं और उनको जब आप अपने career में implement करेंगे उनको आप अपने professional life में जब implement करेंगे तो निश्चित रूप से एक नई शोहरत एक नई ही पैचान आपको मिल सकती है जिसकी आप बहुत समय से तलाश कर रहे थे नौकरी पेश अव्यक्ति और जो भी लोग अपना व्यापार करते हैं अचानक यातर के सहयोग आज आपके रहे हैं तो उसके लिए पहले से ही तयार रहेगा आगे बढ़ने से पूर सभी तुलाराशी वाले जातकों को याद दिलाना चाहूँगा एक विशेश नवगरे यग आप सभी की सेवा के तो कहां शनीपीत मंदिर में 27 जुलाई यानि कि इसी गुरुवार को होने वाला है जहां जो भी तुलाराशी का जातकिया अन्य कोई भी भक्त जो शनीपीत मंदिर से जुड़ा हुआ है अपने रूठे हुए अपने एक विपरीत इस्थान में विराजमान नवगरे देवताओं को प्रसंद करने के लिए उनके बीज मंत्रों से आहूती देकर उन्हें प्रसंद कर सकता है और जीवन में सुक्ष, शान्ति, संपत्ति, मान समंद, प्रतिष्ठा सभी की प्राप्ति कर सकता है तो ऐसे अफसरों को ऐसे मौके को हाथ से ना जानिये देज़ेगा 27 जुलाइ को इस नवगर यग्य में जरूर जुड़ेगा और जो लोग दिली से बाहर रहते हैं उनकी सुविधा के लिए हमने लाइव स्ट्रीम किया है यह यग्य साड़े बारा बजे दुपैर से यह यग्य लाइव स्ट्रीम होना शुरू हो जाएगा उस यग्य में मानसिक आहूती देना भी उतना ही कारकर होगा जितना आप परसनली फिसिकली आकर अपनी आहूतिया देते तो मानसिक आहूती देने का अफसर तो कम से कम शनी पीठ मंदे से जोड़े किसी विभक्त को नहीं छोड़ना चाहिए चले वापिस राशी फल की बात कर रहा हूँ तो देखें जीवन साथी का जो रुख है वो आज आपके प्रती बड़ा उदासीन है बहुत ही उतसा से हीन है यानि कि उसमें कोई भी रोमांच आज आपको नजर नहीं आएगा जिस वजह से आज आप निराश हो सकते हैं चले चर्चा कर रहे थे हम लोग स्वास्थिक की द्रिष्टी से क्योंकि अच्छा दिन नहीं है तो वहाँ एक स्टार दोंगा धन्संपत्तिवी और साय की द्रिष्टी से आज का दिन सामान्य नजर आ रहा है तो तीन स्टार देना चाहूंगा अब आपको आज का लखी नंबर देदू इस लखी नंबर को ध्यान से नोट कर लीजे ज्यादा से ज्यादा इस लखी नंबर का आज इस्तमाल करना है लखी नंबर है चार आगे बढ़ने से पूर्व पहले एक आपको उपाय देदू जिससे आप स्वास्ते को बहतर बना सकते हैं तो देखिए आज सूर्योदे के समय पर उठकर ब्रह्म मूरत के बाद जब सूर्योदे होगा तो उसमें उठकर आप सूर्योदेवता को जल अर्पित करें अर्ग उसे जल में आप थोड़ा सा गुर्ड थोड़ी सी रोली आप डाल सकते हैं और सूर्योदेवता को उसे अर्पित करें निश्चित रूप से स्वास्त में सुधार सभी तुला राशी के जातक जरूर देखेंगे इसके साथ सभी तुला राशी वाले जातकों को और इस चैनल से जोड़े सभी भक्तों को याद दिलाना चाहता हूँ कि हमारे शनी पीठ मंदिर में एक विशेश जनता दरबार का आयोजन इस ही शनीवार को होने वाला है जिसमें ऑनलाइन या ओफलाइन यानि कि इस चैनल में अपना नाम जरूर लिखते है जै शनीवे अब आपको अपने रोज रोज के जंजटों से मुक्ति दिलाने के लिए हमारे शनी पीठ मंदिर की एप एस्ट्रलॉजी बै गुरूजी पर एक मेजर अपडेट आ गया है अब इस आप के माध्यम से आप अपने प स्टार से भी दिन की सभी घटनाओं की डीटेल देते हैं इसके साथ साथ आपको मिलेगा अपने लखी नंबर और लखी कलर की भी जानकारी जो उस दिन पर आपके लिए सबसे ददा शुब है और ये आपकी जन्म कुंड़ी पर अधारित है ये कोई ऐसा वैसा कॉमन राश राशीफल है जब आप अपने जन्म की सटिक जानकारी हमें देंगे तो आपको ये राशीफल मिल जाएगा इसके साथ साथ अब हमारे शानी पीट मंदर की एप पर आप अपने और अपने परिवार के लिए हर परिशानी का जो उपाय है मोग मुफ्त में प्राप्त कर सकते है इसके लिए आपको अपनी जो जानकारी है वो हमें लिखकर भेजनी है अपनी परिशानी हमें लिखके भेजनी है हमारी आप के मात्यम से ही और उसके बाद हम आपको बताएंगे कि क्या उपाय करना आपके लिए सबसे अच्छा साबित होगा जो जल से जल आपकी सब ही परेशानियों का समधान करेगा ध्यान दीजी ये सभी उपाय वैदिक जोतिश पर अधारित होंगे ये हमारे गुरु रजनीश रिशी जी द्वारा दिये गए होंगे तो इनका नियम से पालन सरूर करें श्रत्ता भाव से जो कोई व्यक्ति जो कोई भक्त इन उपायों का प अभी बदलाव जरूर आएगे जैशनिते जल्दी से जल्दी इस एप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करें पसंद आए तो इस पर फाइव स्टार रेटिंग देना ना भूलें ताकि जादा से जादा भक्तों तक इस फ्री सेवा को पहुचाया जा सके इस एप को निये रखी जाती है तो बिल्कुल भी उसमें परिशान ना हो अपनी सटीक सटीक समस्या को लिख कर भेजें और अपना डेली राशी फल बड़ी सरलता से रोज आप ऐसे ही प्राप्त कर सकते हैं हमारी जो शनीपीक मंदर के एस्ट्रोजी बाइ गुरुजी आप है गूग से हमारे साथ जोड़े हैं तो आप भी देर मत कीजिए जल्दी से जल्दी इस एप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए जैशनी देव मेरा नाम कफिल देव है मैं दिल्ली के दक्सिनकुरी एरिये से आया हूँ मैं यहां गुरुजी से आकर मुझे बहुत प्रसंता ह होई गुरुजी ने मुझे बावजी बंद दिया था जिससे मुझे प्यापार में लाब हुआ है इसके कारण में गुरुजी के पास दुबार आया हूँ अगर आप मैंसे किसी भी मेरे भाई ये बैन ये मेरे बड़े पिता जी को मरके एवाम बड़े वक्ति या बुजिर जैसेन गेव जैसेन गेव गुरुजी पढ़ रहा हूँ गुरुजी आप जो जिन बेजे थे उससे भी बहुत पायदा हुआ मेरे को मेरा काम दाम पर अबबर सही नहीं चला था अब कर सिवास से बहुत अच्छा काम चला और वो लाकिट भी काम बहुत करा बाजू बंद दिये थे वो भी काम करा बहुत गुरुजी आपकर सिवास से बहुत अच्छा काम दाम चला मंगर याप भी थोड़ा अपना अर्शिवाद हमेशा लिया मेरे सर पर बनाई रखिये आप से बिंति करूंगा गुरुजी करजा से तो मुक्त हो गया हूँ थोड़ा बहुत हो हो जाएंगे आपकर सिवाद लगे तो आप से बिंति करना गुरुजी कुछ और ऐसा करिये कुछ और आगे मैं निकल जाओं अपना खुद को यह में मकान बना सकूं है जमीन लेकि मैं आप से बिंति करना चाहता हूं गुरुजी थोड़ा काम दाम को दभाग के चलना और कि दर भी रुपे नहीं मेरा पैसे फंस जा रहा है रुपी जा रहा है आप से बिंति है गुरुजी थोड़ा असिवाद बनाईए कोई और उपाई बताईए गुरुजी मैं आपको हमेशा हमेशा के लिए गुरु मान लिया हूं जय सनी देव गुरुजी पढ़ रहा हूं हमेशा अपना सिवाद बनाईए रखे हैं इस वीडियो को अपने हाई भेनों परिवार जनों मित्रों के साथ जादा से जादा वाट्सेप, पेस्बुक और अन्य माधमयों के आप शेयर ज़रूर